आज के वीडियो की शुरुआत होगी एक क्वेश्चन से। तो सपोज करिए आपके पास 100 रुपीज़ है स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए, तो आप उस 100 रुपीज़ का एक स्टॉक खरीदोगे या 5 रुपए के 20 स्टॉक्स खरीदोगे? I am sure आप में से कई सारे लोग 5 रुपए के 20 स्टॉक्स को खरीदना प्रेफर करेंगे, क्योंकि अगर नंबर ऑफ स्टॉक्स ज़्यादा होंगे तो प्रॉफिट्स के चांसेस भी ज़्यादा होंगे, right? Well, you are wrong. Number of stocks के ज़्यादा होने का मतलब ये नहीं होता कि आपके प्रॉफिट्स की पॉसिबिलिटी भी ज़्यादा हो जाएगी। तो आज के वीडियो में मैं आपको इन्हीं सब के बारे में डिटेल से बताऊंगी। अब इसके पहले कि मैं वीडियो की शुरुआत करूं, आप मुझे ये बताइए कि क्या आपने कभी 5, 10 या 15 रुपए का कोई स्टॉक खरीदा है? अगर खरीदा है तो वो स्टॉक कौन सा था, उसको मुझे नाम के साथ कमेंट्स में ज़रूर शेयर करिए। I am going to track your comments. मैं हूं अपराजिता और आप देख रहे हैं investing ideas by Angel One, जहां इन्वेस्टमेंट से जुड़े हर छोटे बड़े अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते हैं। मगर इसके पहले की वीडियो की शुरुआत की जाए, don't forget to subscribe to our YouTube channel and hit the bell icon to keep receiving new video notifications. Suppose आप 5 रुपीज़ के 20 स्टॉक्स खरीद लेते हो। अब इन सारे 20 स्टॉक्स में प्रॉफिट्स बनेंगे ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो अगर हम अज्यूम करें कि 10 स्टॉक्स में 10% का प्रॉफिट आता है, which is highly unlikely, और जो रेस्ट ऑफ 10 स्टॉक्स हैं वो अपने बाइंग लेवल पे बने रहते हैं, इसके बाद भी जो आपका 100 रुपीज़ है वो 105 रुपीज़ बन जाएगा। वेयर एज अगर आप 100 रुपीज़ का सिर्फ एक स्टॉक खरीदते हो और उसमें 10% की रैली आ जाती है तो आप उस 100 का 110 कर सकते हो। तो कौन सी डील ज़्यादा बेटर हुई? अभी तो मैंने 20 stocks of 5 versus 1 stock of 100 के लिटरल मीनिंग की बात करी, मगर आपको इसका सिंबॉलिक मीनिंग भी समझ में आना चाहिए। तो इस वीडियो के जरिए हम आपको यही बताना चाहते हैं। तो 20 स्टॉक्स ऑफ 5 का मतलब हुआ पेनी स्टॉक्स और 1 स्टॉक ऑफ 100 का मतलब हुआ क्वालिटी स्टॉक्स। तो इस वीडियो के जरिए हम आपको ये बताना चाहते हैं पेनी स्टॉक्स क्या होते हैं और क्वालिटी स्टॉक्स क्या होते हैं। पेनी स्टॉक्स वो होते हैं जिन कंपनीज के फंडामेंटल्स या जिन कंपनीज का बिजनेस मॉडल बिल्कुल भी क्रेडिबल नहीं होता है। इन कंपनीज की मार्केट कैप भी काफ़ी कम होती है और इन कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करना बहुत रिस्की होता है। मगर ये कंपनीज आपको स्टॉक मार्केट में 1 रुपीज़, 2 रुपीज़, 5 रुपीज़ या 10 रुपीज़ के प्राइसेस पे ईजिली अवेलेबल होती हैं। बात करें अगर ग्रोथ स्टॉक्स की, तो ये जो ग्रोथ स्टॉक्स यानी कि क्वालिटी स्टॉक्स जो होते हैं, इन कंपनीज़ का जो स्टॉक प्राइस है रुपी टर्म्स में उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है, इन कंपनीज़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन भी ज़्यादा होती है, मगर इन कंपनीज़ के फंडामेंटल्स अच्छे होते हैं और ये आपको जनरली एक स्टेबल ग्रोथ देती हैं। अब क्योंकि ये एक अच्छी कंपनी के स्टॉक्स है जिनके फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, तो इन कंपनीज़ के स्टॉक प्राइस के हायर परसेंट मूव करने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। अब यहीं पे अगर हम पेनी स्टॉक्स की बात करें तो वहाँ पे स्पेकुलेटिव मूव्स भी बहुत ज़्यादा हो रखे होते हैं, तो राइज एंड फॉल्स के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं, with that too without any specific reason. इसीलिए वन स्टॉक ऑफ 100 यानी कि one quality stock is better than 20 stocks of 5, यानी कि 20 penny stocks. तो अगर आपको ये लगता है कि पोर्टफोलियो में ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक्स को ऐड करके आप अपनी प्रॉफिटेबिलिटी के चांसेस को बढ़ा रहे हो, तो आपको अपनी अंडरस्टैंडिंग को रीवायर करना चाहिए। stockmarket में आपको सिर्फ उन्हीं कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जिनके फंडामेंटल स्ट्रांग हो। अब आप अपनी इन्वेस्टेबल कैपिटल से क्वालिटी स्टॉक्स का पोर्टफोलियो क्रिएट करते हो या penny stocks का, ये आपके ऊपर है। मगर इस बात का ध्यान ज़रूर रखिए कि quality matters more than quantity. I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप अपने पोर्टफोलियो में क्वालिटी पे फोकस करते हो या क्वांटिटी पे, ये मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। Now don't forget to like and share this video and subscribe to our YouTube channel. I come back soon with another video. Till then take care and invest well.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.